ओम शांति। आज 18 मार्च 2023 है और आज जमा के खाते को बढ़ाने का जो पॉइंट हम याद रखेंगे वो है एक साधे सब सधे। एक ऐसा जमा का खाता हमारे हाथ में हो जिसके आधार पर सारे जमा के खाते हमारे खुलते जाएं और उसमें शक्तियां और सब कुछ जमा होता जाए। तो कैसे एक के पीछे एक आधारित है और उसका क्या परिणाम है, उसकी क्या विधि है, जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। अभी फाइनल समाप्ति का बिगुल बजा नहीं है, इसलिए उड़ो और औरों को भी उड़ाते चलो। इसकी विधि है वेस्ट अर्थात व्यर्थ को बचाओ। बचत का खाता, जमा का खाता बढ़ाते चलो, क्योंकि तिरसठ जन्म से सभी खाते व्यर्थ गवा कर खत्म कर दिया है। श्वास का, संकल्प का, समय का, गुणों का, शक्तियों का, ज्ञान का सब खजाने गवाए हैं। कितने खाते खाली हो गए। अभी इन सभी खातों को जमा करो। भारत जो सबसे भरपूर था, मालामाल था, स्वर्ग था, आज वही भारत कहाँ आके खड़ा है, फिर से उठने का प्रयास कर रहा है। ऐसे ही बाबा ने स्मृति दिलाई कि हम भारतवासी जो देवी देवताएं थे, उनके पास सारे खजाने अखुट थे। कहा भी जाता है अप्राप्त नहीं कोई वस्तु देवी देवताओं के खजाने में, लेकिन देवता स्वरूप तो हमारा प्रारब्ध है, उसका बेस है ब्राह्मण। तो जब हमारे ब्राह्मणों के खाते भरपूर होंगे, उसमें कोई अप्राप्ति नहीं रहेगी, तब हमारा जो प्रारब्धी स्वरूप है देवता, उसके लिए ये गायन कहा जाएगा। आज भी भारत के अंदर कहते हैं कि आध्यात्मिकता भरपूर है, ज्ञान भरपूर है, लेकिन कहीं ना कहीं दबा हुआ है। बाबा ने भी आज हमें इशारों में वही बात बताई है कि सारे जमा के खाते कैसे खाली हो गए और फिर से उन्हें कैसे भरना है। तो सबसे बड़ा जो एक खजाना है वो है समय का खजाना। ये अपने आप निरंतर खाली होता रहता है और इस समय के खजाने के खाली होने के साथ-साथ हम अगर अटेंशन दें तो हमारे बाकी खाते जमा हो सकते हैं, और अगर अटेंशन नहीं दें तो समय अपने आप सर्व खातों को खाली कर देता है।
दूसरा खजाना है ज्ञान का। जैसे समय बढ़ता गया, हमारा ज्ञान का खजाना, स्मृति का खजाना कि हम कौन हैं, ये भी खाली होता गया। उसका रिजल्ट हमारे संकल्पों के खजाने में भी कमी आ गई। जब ज्ञान का खजाना खाली हुआ तो संकल्पों के खजाने को हमने व्यर्थ से भर दिया, और संकल्पों के खजाने में कमी आई तो गुणों का खजाना खाली होता गया। गुणों का खजाना खाली होता गया तो शक्तियों का, और ऐसे करते करते जीवन में श्वासों का खजाना भी कम होता गया। अब बाबा ने हमें स्मृति दिलाई है कि ये संगम का समय है एक एक पल में अपनी जन्मों जन्मांतर की प्रारब्ध बनाने का। जितना जितना हम इस समय समय के खजाने को जमा करेंगे और समय अनुसार अपने ज्ञान के खजाने में वृद्धि लाएंगे, हमारा संकल्प, गुण, शक्तियों और श्वास का खजाना भी बढ़ता जाएगा। तो एक खजाने को हम पकड़ लें और उसके सहारे सारे खजाने हम भरपूर कर सकते हैं। ओम शांति।